नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यूकेलिप्टस जो है इसके बारे में आपको पता होगा कि एक बहुत ही पुरानी औषधि है, स्पेशली लंग्स के लिए इसका बहुत ही लंबे समय से प्रयोग किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, लंग्स के इन्फेक्शन के साथ साथ, जिसमें आप जानते हैं कि चेस्ट में कंजेशन, बलगम होता है, इस कंडीशन के साथ साथ यूकेलिप्टस दोस्तों हमारे शरीर के इतने इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स पे काम करता है कि उसके बारे में आप सुनकर आप अचंभित रह जाएंगे, आपको शौक लगेगा कि यूकेलिप्टस क्या हम शरीर के इन सिचुएशंस में भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इनफैक्ट फ्लू के केस में, टाइफाइड के केस में, शरीर में कुछ सेप्टिक कंडीशन हो गई हो, उस कंडीशन में भी दोस्तों यूकेलिप्टस बहुत ही अच्छा काम करता है और हमें इसके बारे में इतनी डिटेल में इंफॉर्मेशन नहीं है जिससे हम इसका प्रयोग नहीं कर पाते। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी यूकेलिप्टस के बारे में, जो कि एक होम्योपैथिक औषधि भी है। यूकेलिप्टस के कई फॉर्म आते हैं, मदर टिंचर से लेकर और पोटेंसीज तक। तो आज मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि यूकेलिप्टस मदर टिंचर का या यूकेलिप्टस मेडिसिन का प्रयोग आप अपने शरीर की किन किन बीमारियों के लिए कर सकते हैं और इसको लेने का सही तरीका क्या है। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यूकेलिप्टस एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है, यानी कि पौधे से बनने वाली एक औषधि है और आ, इसका प्रयोग दोस्तों बहुत सारे एरियाज़ में होता है। ये हमारे शरीर के गैस्ट्रिक सिचुएशन में, टाइफाइड के केस में, मलेरिया के केस में, किसी टॉक्सीमिया लाइक शरीर में कुछ जहर जैसा फैल रहा है उस केस में, हैमरेज के केस में, सेप्टिसीमिया के केस में, बहुत ही ज़्यादा एरियाज़ में इसका वर्क है और ये बहुत ही अच्छा काम करती है। जैसे हम homeopathic medicine समझते हैं दोस्तों, फ्रॉम हेड टू टो, हम उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए शुरू करेंगे मेडिसिन। सबसे पहले बात करते हैं इसके हेड के सिम्टम्स की। हेड यानी कि सर के लक्षण, किस तरह के लक्षण मिले कि आप यूकेलिप्टस का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको सर में दर्द हमेशा एक हल्का कंजेस्टिव दर्द बना रहता है, सर में भारीपन लिया हुआ दर्द होता है, और अगर आपको लंबे समय से नज़ला ज़ुकाम की परेशानी रही है, आपको नाक से पानी निकलता है, आंखों में जलन और इचिंग सी रखती है, तो आप यूकेलिप्टस का प्रयोग कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों इसके नाक यानी कि नोज़ के सिम्टम्स के लिए। अगर आप, जैसे मैंने आगे अभी वीडियो में बोला था कि आप क्रॉनिक लाइक एलर्जिक राइनाइटिस के पेशेंट हैं या फिर आपको नज़ला ज़ुकाम बहुत लंबे समय से रहता है, नाक में बहुत हमेशा पानी आता रहता है, नाक से पानी रुकने का नाम नहीं लेता, पानी बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है, कभी-कभी पानी जैसा निकलता है, जो म्यूकस डिस्चार्ज है वो बहुत ज़्यादा पतला पानी जैसा हो रहा है। साथ ही साथ दोस्तों आपके जो साइनस हैं, आपके जो फ्रंटल साइनस हैं, आपके जो जो छोटे छोटे पॉकेट्स होते हैं जिसको साइनस बोलते हैं, उनमें अगर आपको इन्फेक्शन बार बार हो रहा है, आपको सर में दर्द इसके साथ साथ बना रह रहा है, जो नाक से म्यूकस निकल रहा है बहुत ज़्यादा स्मेली है, आपकी नाक के ये टिप है उस पर आपको बहुत ज़्यादा इरिटेशन, एक टाइटनेस से फील होती है, तो भी आप यूकेलिप्टस का यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा काम करती है सभी तरह के नज़ला ज़ुकाम की परेशानी में। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों हम इसके थ्रोट के सिम्टम्स की। थ्रोट यानी कि जो ये गला है इस पार्ट के बारे में। दोस्तों थ्रोट में यानी कि आपके गले में अगर आपको बहुत ज़्यादा बार बार छाले निकलने, गले और माउथ दोनों में मिला के अगर आपको बार बार छाले निकलते हो, आपको बहुत ज़्यादा बलगम बनता हो, जो गला है बहुत ढीला ढीला सा लगता हो, लगता हो हमेशा इसमें बलगम टपकता रहता है। यूजुअली ये चीज़ जो एलर्जिक राइनाइटिस के पेशेंट होते हैं उनमें ये बहुत ही कॉमन लक्षण देखने को मिलता है, जिसको पोस्ट नेजल ड्रिप बोलते हैं, कि बार बार जो बलगम है उनको टपकता सा लगता है कि उनके थ्रोट में टपक रहा है, बार बार वो उसको हैकआउट करके निकालते हैं, खखार के बाहर निकालते हैं। और आपको छाले के साथ साथ आप में मुंह में बार बार लार बनती, बहुत गाढ़ी गाढ़ी लार बनती हो और आपको स्मेली सा फील होता हो थ्रोट, इन सारे केसेस में आप यूकेलिप्टस का प्रयोग करें, ये बहुत अच्छा काम करती है। साथ ही दोस्तों अगर टॉन्सिल इनलार्जमेंट है, आपका जो टॉन्सिल है अगर वो बढ़ गया है, उसमें लाइक पीलापन लाइक अल्सरेशन आ रहा है, तो आप यूकेलिप्टस का ओरल इंटेक भी कर सकते हैं, मतलब खाने में भी प्रयोग करें और इसको एक्सटर्नली लगाने में भी प्रयोग कर सकते हैं। जो इसका मदर टिंचर है आप उसको टॉन्सिल के ऊपर लगाएं, ये इसको बहुत ही क्विकली हील करने में मदद करेगा दोस्तों। तो नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करेंगे हमारे स्टमक के केस के लिए। स्टमक में कैसे लक्षण मिले तो आप यूकेलिप्टस का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आपको अगर अपर एब्डोमिनल एरिया में, जैसे आपका ऊपरी भाग है जो पेट का, उसमें हल्का भारीपन लगता हो, आपको खट्टी डकार बदहजमी जैसी आती हो, जिसको डिस्पेप्सिया बोलते हैं, कि आपको खाना खाने के जब आप इवन थोड़ा खाना खा लेते हैं तो आपको थोड़ा सा बेहतर लगता हो, खाली पेट आपको बहुत ज़्यादा अनईजीनेस लगता हो, पेट पे ऐसा लग रहा कुछ प्रेशर सा क्रिएट है और आपको पेन बना रहता हो हल्के अपर साइड में। साथ ही साथ दोस्तों जो स्प्लीन है, अगर आपको अगर आपने अल्ट्रासाउंड कराया है, आपने टेस्ट कराया है और आपको अगर अपने स्प्लीन में थोड़ी सूजन देखने को मिली है तो भी आप यूकेलिप्टस का प्रयोग करें, ये बहुत ही अच्छा काम करती है दोस्तों। दोस्तों इसके एब्डोमिनल जो सिम्टम्स हैं उसमें अगर हम बात करें तो आप इसको डायरिया के केस में भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको एक्यूट डायरिया है, एक्यूट मतलब आपको सडनली डायरिया लग गया हो, उसके पीछे बहुत लंबे समय से कुछ ऐसा इन्फेक्शन नहीं चल रहा, अचानक से आपने कुछ रात में खाया और रात में ही आपको मोशन होने शुरू हो गया, इसको एक्यूट डायरिया बोलेंगे। आपको हल्का हल्का आपके लोअर एब्डोमिनल एरिया में, जैसे जहाँ आंत होती है वहाँ हल्का हल्का दर्द हो और उसके बाद आपको मोशन के लिए भागना पड़ता हो, उस केस में भी आप यूकेलिप्टस का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों जो डिसेंट्री होती है, डिसेंट्री और डायरिया में क्या अंतर है? जब आपको वाटरी स्टूल हो रहा है तो उसे डायरिया बोलते हैं, जब आपको उसमें स्टूल के अंदर म्यूकस आ रहा है, ब्लड आना शुरू हो गया है, तो उसको हम डिसेंट्री बोलते हैं। तो डिसेंट्री के केस में भी यूकेलिप्टस ऑयल बहुत यूकेलिप्टस सॉरी मदर टिंचर बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपको पेट में मरोड़ के साथ रेक्टम है, जो रेक्टल एरिया है, जो एनस का द्वार है जिसे गुदा द्वार बोलते हैं, में दर्द रहता हो और उसमें जलन सी लग रही हो और आपको मोशन के साथ ब्लड आ रहा हो, तो उस कंडीशन में भी आप यूकेलिप्टस का प्रयोग कर सकते हैं। दोनों ही केस में, आप डायरिया के केस में और डिसेंट्री के केस में, दोनों ही सिचुएशन में आप यूकेलिप्टस का प्रयोग करें। पेन आपको थोड़ा सा मरोड़ता हुआ रहे, ब्लड आने लग जाए, तो आप डेफिनेटली इसका प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके यूरिनरी सिम्टम की। दोस्तों बहुत ही अच्छा कारगर है ये यूरिनरी सिम्टम के ऊपर। दोस्तों अगर आपको एक्यूट नेफ्राइटिस हुआ हो, एक्यूट नेफ्राइटिस मतलब होता है कि जो किडनी होती है, जो गुर्दा होता है, उसमें जो छोटे छोटे नेफ्रॉन्स होते हैं जो हमारे शरीर से टॉक्सिक को छानने का काम करते हैं, अगर उनमें सूजन आ गई हो और उसमें साथ साथ अगर आपको फीवर या फ्लू भी आ रहा हो तो आप डेफिनेटली यूकेलिप्टस का प्रयोग करें, ये बहुत अच्छी काम करती है। किडनी के सूजन में, किडनी इन्फ्लेमेशन कंडीशन में भी यूकेलिप्टस बहुत ही अच्छी यूज़ होती है। हिमेचूरिया यानी कि अगर आपको यूरिन में ब्लड आना शुरू हो गया है, यूरिन टेस्ट जब आपने कराया तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा पस सेल्स दिख रही हैं, सिंपली यूरिनरी इन्फेक्शन हो उस सिचुएशन में भी आप इसका प्रयोग करें। आपको यूरिन पास करने में दर्द हो रहा हो, जिसे डिस्यूरिया बोलते हैं कि पेनफुल यूरिनेशन, जिसको मेडिकल टर्मिनोलॉजी में डिस्यूरिया बोलते हैं, कि आप यूरिन पास करने गए, आपको दर्द हो, दर्द के साथ आपको ब्लड आ रहा हो, पस सेल बढ़ गई हो और आपको पेट में नीचे लोअर पार्ट में दर्द हो रहा हो मरोड़ के साथ, तो आप डेफिनेटली इसका प्रयोग करें, ये आपको बहुत हेल्प करेगी। दोस्तों ये स्पाज्मोडिक स्ट्रक्चर में भी बहुत अच्छा काम करते हैं, जैसे जो यूरेथ्रल कैनाल अगर स्पैज्म के थ्रू अगर वो ब्लॉक हो रही है, आ, मतलब उसकी जो ओपनिंग है वो नैरो हो रही है, उस केस में भी यूकेलिप्टस बहुत अच्छी काम करती है। यूरेथ्रल कार्बंकल के अगर आपको थोड़ा सा फुंसी या फोड़ा बन रहा है आपको यूरेथ्रल एरिया पे, तो भी यूकेलिप्टस बहुत अच्छी काम करती है। आपको गोनोरिया के केस में यूकेलिप्टस बहुत अच्छी काम करती है। तो इन तमाम यूरिनरी एरियाज़ में दोस्तों यूकेलिप्टस का बहुत ही अच्छा प्रयोग है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं अगर आपके लक्षण इससे मैच कर रहे हैं तो। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों रेस्पिरेटरी केस के लिए दोस्तों, जिसके लिए ये सबसे ज़्यादा फेमस है उस पर बात करते हैं दोस्तों। यूकेलिप्टस अस्थमा के पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छी काम करती है। अगर आपको अस्थमा है और आपको जो बलगम बन रहा है, बहुत ज़्यादा बलगम बनने की टेंडेंसी है, आपको जो बलगम का कलर है वो बहुत सफ़ेद पी और बहुत थिक डिस्चार्ज होता हो और आपको आप थूकते हो थोड़ी देर बाद वापस से बन जा रहा हो, मतलब आप में टेंडेंसी बहुत ज़्यादा है बलगम बनने की, जिसको ब्रोंकोरिया बोलते हैं दोस्तों, जैसे ब्रोंकियल डिस्चार्ज के बनने की। दोस्तों इसको वेट अस्थमा बोलते हैं, मीन्स अस्थमेटिक कंडीशन में आपको बहुत ज़्यादा बलगम बन रहा है। साथ ही साथ दोस्तों आपको थ्रोट इरिटेशन रहे और आपको बहुत ज़्यादा कफ के साथ बलगम निकलता हो, सांस लेने में दिक्कत होती हो, सांस लेने के साथ साथ जब आपको अस्थमेटिक अटैक आ रहा है तो आपको पैल्पिटेशन भी बढ़ जाती हो, मतलब आपको हार्ट रेट जो है या आपकी जो दिल की धड़कन है वो आपको बहुत बढ़ती सी फील हो रही हो, आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, साथ ही साथ दोस्तों आपको जो आप बलगम थूक रहे हो उसमें बहुत वो स्मेली सा हो, उसमें स्मेल सी आ रही हो, आपको मुंह में टेस्ट फील हो रहा हो कि बहुत स्मेली सा हो रहा है, इन तमाम केसेस में दोस्तों आप इसका प्रयोग करें। यूकलिप्टस बहुत ही अच्छी काम करती है लंग्स रिलेटेड हर तरह की परेशानी में। ये ब्रोंकाइटिस के केस में भी अच्छी काम करती है, एम्फाइसीमा के केस में भी बहुत अच्छी काम करती है। जब आपके लंग्स के जो एल्वियोलाई हैं वो परमानेंटली फैल चुके हों, उनकी जो इलास्टिसिटी ख़त्म हो गई हो जिसे एम्फाइमा बोलते हैं, इस परिस्थिति में भी बहुत ही अच्छा कार्य करती है दोस्तों यूकलिप्टस मेडिसिन। आप इसका प्रयोग अवश्य करें। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों महिलाओं के केसेस में भी दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा कारगर है। अगर आपको लिकोरियल इशू रहता है, लिकोरियल डिस्चार्ज होता है और वो बहुत ज़्यादा एक्रिड होता है, मतलब जहाँ पे भी लिकोरिया टच कर रहा है, आप जो डिस्चार्ज है वहाँ पे आपको स्किन बिल्कुल खुजली होने लग रही है, लालपन आ रहा है, इन केसेस में ये यूकलिप्टस बहुत अच्छा काम करती है। जो यूरेथ्रल एरिया है उसमें अगर आपको अल्सरेशन हो रहा है, आपको जो यूरिनरी ओपनिंग एरिया है जिसे यूरेथ्रा बोलते हैं, उस पर अगर आपको कोई अल्सर बन रहा है तो उस केस में भी आप उसको, या फिर बार बार बनने की टेंडेंसी भी है, उस केस में आप यूकलिप्टस का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिस पे आप, आप शरीर में आपके कुछ भी इशू हो तो आप यूकलिप्टस का प्रयोग कर सकते हैं। आप बात कर लेते हैं इसका प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों वो सबसे अच्छा जो मेडिसिनल इसका वर्क होता है इसके मदर टिंचर का होता है। मदर टिंचर आपको बहुत ही ईजिली मेडिकल स्टोर पे, जो होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर्स हैं उन पे मिल जाएंगी, उसको आप लेके आएँ। कोशिश करें सील पैक्ड मेडिसिन लें, कोशिश नहीं करें आप डेफिनेटली सील पैक्ड दवा को ही लेके आएँ और उसको आ, कोई भी ब्रांड ले सकते हैं आप, इंडियन ब्रांड हो, जर्मन ब्रांड हो, कोई भी ब्रांड आप ले सकते हैं। आप दिन में तीन बार इसका प्रयोग करें, बीस बूंद एक चौथाई कप गुनगुने पानी में डाल के दिन में तीन बार इसका प्रयोग करें। ये ना सिर्फ उस अक्यूट कंडीशन को कम करेगी बल्कि जो आपको लंबे समय से जुकाम खांसी वाली परेशानी थी, जो चेस्ट कंजेशन थी, उनको परमानेंटली ठीक करने में आपकी मदद करेगी। आप अपने घर पे ज़रूर रखें और बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है ताकि कभी भी अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन हो तो आप इसका प्रयोग कर सकें। आशा करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वी-, दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स, रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.